नमस्कार, आपका बहुत स्वागत है और आप देख रहे हैं Prathamesh Jyotish channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे धनु राशि के जुलाई के महीने में मासिक राशिफल की। हम बताएंगे कि जुलाई में धनु राशि वालों की family life, health life, love life, career, job, health इत्यादि कैसी रहेंगी और आपका शुभ रंग और शुभ अंक भी बताएंगे। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल Prathamesh Jyotish को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। अब ज्यादा विलंब न करते हुए हम बात करते हैं धनु राशि के पारिवारिक जीवन की। तो इस महीने आपके परिवार में कोई आयोजन होने की भी संभावना है, जिससे सबका मन उसी ओर लगा रहेगा। इस दौरान ज्यादा लोगों को इसमें बुलाने से बचें और पूरी सावधानी बरतें। घर वालों का आपके प्रति विश्वास बढ़ेगा और आपसी भाईचारे में बढ़ोतरी भी होगी। आपका अपने पिता से किसी बात को लेकर झगड़ा होने की भी संभावना है। ऐसे में उनका उचित सम्मान करें और उनके परामर्श को ध्यान से सुनें। धनु राशि की अगर जुलाई के अनुसार बिजनेस और जॉब की बात कर लें तो व्यापारिक दृष्टि से इस महीने आर्थिक कमजोरी आएगी, जिससे कि आपका मन उदास रहेगा, लेकिन आप अन्य क्षेत्रों में लाभ कमाने पर ध्यान देंगे। किसी भी व्यापारिक समझौते को करते समय अपने पार्टनर को अच्छे से जांच परख लें, क्योंकि आपके प्रतिद्वंदी आपका नुकसान करने का प्रयास भी कर सकते हैं। जो सरकारी नौकरी में हैं उन्हें अपने वरिष्ठ अधिकारियों से प्रोत्साहन मिल सकता है, जिससे कि आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। प्राइवेट जॉब करने वालों को इस महीने कई नए अवसर मिल सकते हैं, लेकिन उनकी रुचि अपना काम करने में ज्यादा होगी। ऐसे में आपके हाथ से ये एक अच्छा मौका भी निकल सकता है, तो ध्यान रखें। अगर शिक्षा और करियर की बात करें तो जो लोग स्कूल में पढ़ रहे हैं इस महीने अपनी पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान केंद्रित करेंगे, जिससे कि माता-पिता उनके आपसे बहुत प्रसन्न होंगे। उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे छात्र अपना ज्यादातर समय व्यर्थ के कार्यों में निकाल देंगे। आपका ज्यादा ध्यान इधर-उधर भटकेगा और आपको संतुष्टि नहीं मिलेगी। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्र इस महीने अपने लिए कुछ नया करने को सोचेंगे, जिसके कारण उनके मन में तरह तरीके के विचार आएंगे। ऐसे समय में अपने अध्यापक से अवश्य परामर्श कर लें, जिससे कि आपको सहायता मिलेगी। अगर जुलाई के महीने में धनु राशि के लव लाइफ की बात कर लें तो जिनका विवाह हो चुका है उन्हें अपने साथी से कोई शुभ संकेत मिल सकता है। जो अभी किसी के प्रेम में उन्हें अपने साथी से धोखा मिल सकता है, जिससे कि मन उदास रहेगा। आपका अपने साथी से मोह भंग भी हो सकता है। विवाह की प्रतीक्षा कर रहे लोगों के जीवन में इस महीने कोई नया व्यक्ति आ सकता है जिसका आपसे लगाव हो सकता है। ऐसे में कोई भी निर्णय लेने से पहले उसे समय दें, अन्यथा बाद में वे यह किसी अनहोनी का कारण भी बन सकता है। धनु राशि के हेल्थ लाइफ की बात कर लें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से ये महीना आपके लिए उत्तम रहेगा और किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी। हर दिन आप स्वयं में एक नई ऊर्जा को पाएंगे और उसी के अनुसार कार्य भी करेंगे। कुल मिलाकर ये महीना आपके स्वास्थ्य की दृष्टि से उत्तम ही रहने वाला है। मानसिक रूप से आप स्वस्थ रहेंगे और आत्मविश्वास में आपकी बढ़ोतरी होगी। ये महीना आपकी बुद्धि में अप्रत्याशित विकास होगा, जिससे कि नए नए विचार आपके मन में आएंगे। अगर आपके लकी नंबर की बात कर लें तो इस महीने शुभ अंक तीन रहेगा और लकी कलर आपके लिए महरूम रहेगा। वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आए, अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।